हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज मैं आपके लिए सिर्फ दो आलू से ढेरों पापड़ बनाने की ऐसी यूनिक और आसान रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे देखकर आप बाकी सारे तरीके भूलने वाले हैं, क्योंकि ये बहुत आसान तरीका है और झटपट पाँच मिनट में आप ढेरों पापड़ बना सकते हैं और इसमें ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए रेसिपी को देख लेते हैं। तो आलू के पापड़ बनाने के लिए यहाँ पर हमने दो आलू लिए हैं, इसे हमने छील लिया है। अब हमें इसके छोटे टुकड़े करके इसे पानी में डुबोकर अच्छे तरीके से धो लेना है, ताकि इसके ऊपर की जितनी भी धूल मिट्टी या गंदगी है वो निकल जाए। अब सारा पानी फेंक कर हमें इसे एक ग्राइंडर जार में डालकर बिना पानी डाले हमें इसे पीसना है। जी हाँ, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, बिना पानी डाले हम इसे पीस लेंगे और इसका बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनने तक हमें इसे ब्लेंड करना है। तो ये देखिए अच्छे तरीके से फाइन पेस्ट हो चुका है। अब इसे हमें ट्रांसफ़र करना है एक कढ़ाई के अंदर। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे कढ़ाई में डाल दिया है और अब इसमें डालेंगे हम तीन कप पानी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मेज़रमेंट बिल्कुल ध्यान रखना है और जो आखिरी वाला कप पानी है वो हमने देखिए ग्राइंडर जार में डालकर अच्छे तरीके से हिलाकर डाला है, क्योंकि आलू की जो पेस्ट थी वो जार में लगी हुई थी। अब दोस्तों इसे हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जैसे जैसे पकते जाएगा इसका जो कलर है वो बिल्कुल वाइटिश होने लगेगा, लेकिन इसके पहले हमें इसमें सारी चीज़ें डालनी है जिससे पापड़ बिल्कुल अच्छे बनेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है वन फोर टीस्पून समुद्री फेन, जिसे हम पापड़ खार भी कहते हैं, ये डालेंगे। अगर ये नहीं है आपके पास तो आप एक चुटकी सोडा भी डाल सकते हैं, बेकिंग सोडा। लेकिन बेकिंग सोडा डालने से पापड़ का जो कलर है फ्राई होने के बाद थोड़ा सा रेडिश हो जाएगा। तो ये देखिए जैसे जैसे हम इसे पकाते जा रहे हैं इसका कलर आप देख सकते हैं बिल्कुल वाइटिश कलर का हो चुका है। जी हाँ, एक मैजिक ही समझ लीजिए, क्योंकि आलू जैसे ही पकता है उसका कलर चेंज हो जाता है। और अब इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, नमक और ज़ीरा। तो ये सारी चीज़ें आप आपके टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा जितना आपको पसंद है डाल सकते हैं या कोई चीज़ स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे भी हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। तो दोस्तों इसे गाढ़ा होने के लिए सिर्फ पाँच से सात मिनट ही लगते हैं, लेकिन गाढ़ा होने के बाद आपको इसे लगातार चलाते हुए पकाते रहना है तब तक जब तक कि ये बैटर जो है इसमें थोड़ी सी स्टिकीनेस नहीं आ जाती, ये बैटर थोड़ा चिपचिपा जब तक नहीं हो जाता तब तक आपको पकाना है। दोस्तों ये जो पापड़ है बहुत ही फटाफट बनते हैं और बहुत ही कम मेहनत में बनते हैं, साथ ही ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनते हैं। जब आप इसे एक बार बनाएंगे ना, आप बाकी सारे पापड़ बनाना भूल जाएंगे और इसे ही बार-बार बनाएंगे।
तो ये देखिए दोस्तों, अब जैसे इसमें बड़े-बड़े मोटे-मोटे बबल्स आ रहे हैं तो ये जो बैटर है करछी को किस तरीके से फोल्ड होने लगा है, मतलब जैसे हम इसे स्पैचुला से उठाएंगे तो इस पर कवर होने लगेगा इस तरह, इस तरीके से। और जैसे ये नीचे ड्रॉप हो रहा है तो इसमें कितनी ज़्यादा शाइन आ चुकी है, इसमें बहुत ही ज़्यादा चिपचिपापन आ चुका है, ये इसका साइन है। तो ये देखिए, अब हमने गैस की फ्लेम बंद कर दिया है और हमने धूप में एक प्लास्टिक का पेपर रखा है और इसके ऊपर थोड़ा सा तेल भी लगाया है। और अब हमें चम्मच से इस पापड़ को डालना है। लेकिन यहाँ पर एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको पापड़ डालकर ज़्यादा फैलाना नहीं है, क्योंकि ये जितना पतला बनेगा उतना ही ये पेपर को चिपक जाएगा और इसे निकालने में बहुत मुश्किल होगी। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से पापड़ डालना है और हल्का शेप देना है। अगर आप नहीं भी देंगे तो चल जाएगा। और इस तरीके से हमने सारे पापड़ डाल दिए हैं। अब अगले दिन जैसे ही दूसरा दिन होगा हमें इस पापड़ को थोड़ा सा पलट देना है। जी हाँ, ये हल्का गीला होगा तभी हमें इसे पलटना है। अगर ये पूरी तरीके से सूख जाएगा तो आप जब इसे निकालेंगे तो पापड़ थोड़े टूटने लगेंगी। तो ये टूटे ना, इसके लिए आपको इसे हल्के गीले में ही पलट देना है ताकि ये परफेक्टली निकल कर आ जाए। और इसे दूसरे दिन भी हमें सुखाना है। लगभग दो दिन की धूप दिखाने के बाद पापड़ बनकर तैयार हो चुके हैं और ये बहुत ही पतले, बहुत ही ट्रांसपेरेंट बनते हैं और खाने में उतने ही ज़्यादा जायकेदार। ये देखिए, अब मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। इसमें हमने जो धनिया और चिली फ्लेक्स डाली है और ज़ीरा डाला है, इससे ये कितने सुंदर दिख रहे हैं। साथ ही ये इतने पतले हैं कि आपको हाथों की उंगलियां भी इसमें नज़र आ रही है। और इसे अब मैं आपको फ्राई करके भी दिखाती हूँ कि ये कितने ज़बरदस्त बने हैं। तो दोस्तों, इस रेसिपी को आप प्लीज़ एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो यहाँ पर देखिए, तेल को हमने गरम कर लिया है और जैसे हम इसे फ्राई कर रहे हैं आप देख सकते हैं पापड़ किस तरीके से फूल चुका है और ये बहुत ही ज़बरदस्त बनता है दोस्तों, बहुत ही लाइट, बहुत ही हल्के, करारे, मज़ेदार। इस तरीके से हमने इसे फ्राई कर लिया है और ये आलू के बने हैं तो ये हल्के से इस कलर के ही बनेंगे। अब इसे मैं तोड़ कर भी दिखा रही हूँ। तोड़ने पर आप बिल्कुल अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितने हल्के, कितने करारे बने हैं, है ना। बहुत ही गजब की रेसिपी, ट्राई ज़रूर करिएगा और रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना दोस्तों ना भूलिएगा।